नमस्कार, लोकसभा चुनाव से जुड़ा capital TV का खास शो 24 करण विपक्ष बेदम देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। 24 किरण में आज से दिल्ली के मुख्यमंत्री भी चुनावी मैदान में उतर चुके हैं। Tihar Jail से बाहर आने के बाद अरविंद केजरीवाल ने आज से चुनावी प्रचार की शुरुआत कर दी है और कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने मुझे 21 दिनों का टाइम दिया है, पर मैं एक दिन में 36 घंटे काम करूंगा। हालांकि चुनावी नतीजों में देखना होगा कि केजरीवाल के चुनावी प्रचार का असर क्या होता है, पर आज केजरीवाल ने Aam Aadmi Party के दफ्तर में अपने कार्यकर्ताओं को जो संबोधन दिया है उसमें अगर गौर करें तो केजरीवाल ने विपक्ष के हर बड़े नेता का नाम लिया, उनका जिक्र किया, पर राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी से दूरी बनाते नजर आए। केजरीवाल ने कहा, मुझसे एफिडेविट पर लिखवा लो, अगर ये चुनाव जीत गए तो थोड़े दिन के बाद ममता दीदी, तेजस्वी यादव, स्टालिन, Pinarayi Vijayan, उद्धव ठाकरे को जेल के अंदर डाल देंगे। साथ ही कहा कि केजरीवाल को गिरफ्तार कर उन्होंने मैसेज दिया कि अगर मैं केजरीवाल को गिरफ्तार कर सकता हूं तो किसी को भी अरेस्ट कर सकता हूं। तो सवाल यह है कि केजरीवाल ने आखिर क्यों किसी भी मुद्दे पर कांग्रेस पार्टी का जिक्र नहीं किया, क्यों कांग्रेस के उन तमाम नेताओं का धन्यवाद नहीं दिया जो केजरीवाल की गिरफ्तारी को गलत बता रहे थे। कन्हैया कुमार तो सुनीता केजरीवाल से मुलाकात करने उनके घर तक पहुंच गए थे, पर आखिर वो कौन सी बात है कि केजरीवाल की रिहाई पर कांग्रेस के किसी बड़े नेता का भी बयान सामने नहीं आया। तो आज इसी मुद्दों पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ ऑनलाइन जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar और स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के एग्जीक्यूटिव एडिटर राजीव जी। मनीष सर, सबसे पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
राजीव सर, आपका भी बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, मेरा सबसे पहला सवाल आपसे है कि अगर आज केजरीवाल के पूरे संबोधन को देखें तो उनके संबोधन में उन्होंने हर नेताओं का किसी न किसी बहाने नाम लिया, लेकिन आखिर क्यों कांग्रेस पार्टी से किनारा कर लिया, राहुल गांधी का नाम क्यों नहीं लिया?
देखिए, केजरीवाल किसी का नहीं है। बाहर निकलते ही इसने धोखा दिया कांग्रेस पार्टी को, तो इसमें डाउट नहीं है। क्यों? कम से कम कुछ धन्यवाद बोल दिया होता। राहुल गांधी कांग्रेस पार्टी आरती उतार रहे थे, भ्रष्टाचारी बाहर आया है। सवाल यह है कि क्यों नहीं ऐसा किया? हर राजनीतिक दल अपने हिसाब से काम करते हैं, अपने फायदे के मुताबिक। अगर अभी एक शब्द राहुल गांधी के फेवर में, कांग्रेस पार्टी के फेवर में अगर उसके जिह्वा से निकल गई, पंजाब में इसकी हालत खराब हो जाएगी। ये कह रहा है कि इंडी गठबंधन की सरकार आएगी, उसमें Aam Aadmi Party का बहुत बड़ा रोल होने वाला है। बड़ा रोल क्या होगा? चार सीट तुम दिल्ली में लड़ रहे हो, बाकी पूरी की पूरी सीट पंजाब में लड़ रहे हो, तो किसको हराओगे? वहां तो भारतीय जनता पार्टी तो अभी इस बार शुरुआत ही कर रही है, आप तो हराओगे कांग्रेस पार्टी को। तो ये किस तरह का अलायंस है, ये समझ से बाहर है। लेकिन एक बात ये कहना पड़ेगा, कांग्रेस पार्टी की मूर्खता, उसकी पराकाष्ठा कि आप अपने दुश्मन जो जेल के अंदर है, राहुल गांधी पिछली बार पंजाब गए तो उन्होंने कहा था कि देखिए कांग्रेस का कोई भी नेता खालिस्तानियों के घर पे आपको नहीं मिलेगा, ये झाड़ू वाले मिलेंगे। तो आप भ्रष्टाचारी भी बता रहे हो, क्यों? क्योंकि ये जो केजरीवाल जेल गया ये बीजेपी की वजह से नहीं, अनिल चौधरी कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष दिल्ली प्रदेश के, उनके रिटर्न कंप्लेन के ऊपर ही इस पूरे जांच की शुरुआत हुई जिसमें वो जेल गया। तो अब आप ये देखिए कि विपक्ष किस तरह के कंट्राडिक्शन में चल रहा है। इतनी बड़ी चीज, अब काफी लोग कह रहे थे अब केजरीवाल बाहर आ गया है, सीन बदल जाएगा। कुछ तो ऐसे बददिमाग लोग थे कि केजरीवाल बाहर आया है तो 200 सीटों के अंदर बीजेपी सिमट जाएगी। अरे भाई 200 का तो आंकड़ा जो है ऑलरेडी क्रॉस हो चुका है, ये तो समझ के बाहर है। लेकिन ये केजरीवाल है, हिंदुस्तान की राजनीति का नटवरलाल। आप उससे जो कुछ भी उम्मीद करेंगे वो ठीक उसका उल्टा करेगा।
बिल्कुल, मनीष सर ने कहा कि केजरीवाल से जो उम्मीद की जाएगी वो उसके उलट ही करेंगे, तो उम्मीद क्या जताई जाए? विपक्षी गठबंधन के नेताओं को लेकर वो चुनावी मैदान में उतरेंगे या अपनी रोटी सेकेंगे?
देखिए, अरविंद केजरीवाल से उम्मीद जो कांग्रेस को थी इस बात के लिए थी कि कम से कम दिल्ली में, गुजरात में और हरियाणा में हमारे लिए प्रचार करेगा। इन तीन राज्यों में हमने उसके साथ गठबंधन किया है और इसीलिए पहले कांग्रेस के नेताओं ने, खासकर राहुल गांधी ने यह सोचा कि केजरीवाल के लिए मंच शेयर करो, पीएम मोदी से मुकाबला करना है तो अरविंद केजरीवाल के जेल जाने, गिरफ्तार होने का फायदा उठाने की कोशिश करो। इसलिए पूरा का पूरा खानदान, यानी कि सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा, राहुल गांधी, ये सारे के सारे रामलीला मैदान पहुंच गए सुनीता केजरीवाल के बगल में बैठने के लिए। लेकिन इसके बाद भी उन्होंने काम किया। कांग्रेस ने अभिषेक मनु सिंघवी जैसे वकील को इनके पास भेजा और अभिषेक मनु सिंघवी की बात देखिए तो सुप्रीम कोर्ट में इन लोगों ने बेल का खेल तो पहले से ही शुरू कर दिया था। कितने ऐसे कांग्रेस के नेता हैं जो बड़े वकील भी हैं, कितने ऐसे कांग्रेस के नेता हैं जो कि पहले से बेल के खेल में शामिल रहे हैं उनकी जमानत हुई है। सोनिया गांधी, राहुल गांधी, ये दोनों ही जमानत पर बाहर है। तो इसमें एड़ी चोटी का जोड़ लगाया गया। इन लोगों ने सोचा अब तो इनकैश कर लिया गया है, केजरीवाल के जेल जाने, गिरफ्तार होने का फायदा कांग्रेस को कुछ मिलेगा, चलो पंजाब में कुछ समस्याएं आएगी वो झेल लेंगे, पंजाब के बाद गुजरात में फायदा उठ जाएगा, यहां तक कि हरियाणा में फायदा उठा लेंगे और कुछ और जगहों पर अरविंद केजरीवाल का इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन राहुल गांधी को यह समझ ही नहीं है कि अरविंद केजरीवाल कितना बड़ा धोखेबाज आदमी है। वो तो ये सोच रहे थे कि हम केजरीवाल का इस्तेमाल करेंगे और केजरीवाल ये सोच रहा था कि कांग्रेस को निचोड़ कर फेंक दो, इसका इस्तेमाल थोड़ा सा करो अपनी सेटिंग गेटिंग के लिए, उसके बाद इसको बाहर करो। और यही वजह है कि पूरे अपने संबोधन के दौरान अरविंद केजरीवाल ने सारे बड़े विपक्षी गठबंधन के नेताओं का नाम लिया। वो कांग्रेस के बारे में भी बोल सकते थे, ये भी बोल सकते थे कि देखिए राहुल गांधी जैसे नेता, सोनिया गांधी जैसी बुजुर्ग महिला, उनको भी ईडी ने पूछताछ के लिए बुलाया, इतने समय तक टॉर्चर किया, लेकिन नहीं कहेगा क्योंकि डर है, अंदर से ये लगता है कि दिल्ली के लोग भी गालियां देंगे, पंजाब में भी परेशानी पैदा होगी। दिल्ली में गठबंधन भले ही हो, लेकिन अरविंद केजरीवाल के समर्थक या जो कांग्रेस के समर्थक हैं, इन दोनों के बीच इस बात की चर्चा तो है ही, यही केजरीवाल है जो दिन रात सुबह शाम शीला दीक्षित को गालियां देता था, जेल भेजने की बात करता था सोनिया गांधी को, गांधी नेहरू परिवार को गाली देता था, यहां जंतर मंतर पर कांग्रेस के सारे नेताओं का फोटो चिपकाए हुए था कि जैसे ये मोस्ट वांटेड हो। तो इसलिए इसने पूरे तरह से किनारा कर लिया, जैसे कि Mamata Bnerjee केजरीवाल का नाम लेती है, कांग्रेस का नहीं लेती है। जिस तरीके से इन लोगों ने यह पहले सोचा था, जब इंडी गठबंधन बन रहा था तो उससे पहले इन लोगों ने एक तीसरे मोर्चे की बात की थी, हम लोग साथ साथ हो जाते हैं। आगे भी ये सोचता है कि ये राहुल गांधी तो हमारा कंपटीटर है प्रधानमंत्री के लिए, यही तो बोल रहा था, प्रधानमंत्री के उम्मीदवार, सबसे बड़े उम्मीदवार, बेहतर उम्मीदवार तो ये अरविंद केजरीवाल ही होगा। तो ये इसीलिए राहुल गांधी का नाम सीधे तौर पर नहीं लेना चाहता, प्रमोट नहीं करना चाहता, और ये कांग्रेस को धोखा देने के लिए आगे एक कदम बढ़ा चुका है।
मतलब केजरीवाल के सामने राहुल गांधी भी गच्चा खा गए। लेकिन मनीष सर, केजरीवाल कह रहे हैं कि तानाशाही से देश को बचाना है, मुझे पद का कोई लालच नहीं है। इस्तीफे को लेकर आज उन्होंने गोलमोल बयान तो दिया, तो क्या लगता है केजरीवाल अब इस्तीफा नहीं देंगे क्या?
देखिए केजरीवाल क्या कह रहा है, केजरीवाल ये कह रहा है कि भाई हम संघर्ष कर रहे हैं, किसके खिलाफ? तानाशाही।
कैसे संघर्ष कर रहे थे? तो जेल में रह करके। बाहर क्या चल रहा था? जेल के ताले टूटेंगे, केजरीवाल छूटेंगे। फोटोशॉप पिक्चर एक बनाई गई कि वो जेल के अंदर जो ग्रिल्स होते हैं उसके अंदर से वो झांक रहा है। मैडम केजरीवाल, सुनीता केजरीवाल जगह जगह घूम घूम के वोट मांग रही थी, कह रही थी कि मेरे पति को जेल में डाल दिया है। तो अब राजनीतिक तौर पर अगर आप देखें तो Aam Aadmi Party को केजरीवाल के बाहर आने से ज्यादा नुकसान हो गया है। नुकसान कांग्रेस पार्टी को भी हुआ है। कारण ये जाकर के तो पंजाब में प्रचार करेगा, किसकी सीटें खाएगा? कांग्रेस पार्टी की खाएगा। तो अब जो एज मिल रहा था, जो एक सिंपैथी जो महिलाओं की या कुछ लोगों की, जिन लोगों को फायदा पहुंचता है केजरीवाल के सौजन्य से, उसके नीतियों की वजह से, उनके अंदर ये लग रहा था कि देखिए वो क्या-क्या मैसेज भेज रहा था कि चिंता मत करो, हजार रुपया फिर भी मिलेगी, जेल में जाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। इमोशनल अपील कर रहा था कि देखिए मैं तो अच्छा काम कर रहा था, मुझे जेल में डाल दिया। लेकिन अब जब वो बाहर आ गया, वो पिछले एक महीने से जो कैंपेन चल रहा था कि मेरे पति को जेल में डाल दिया, जेल के ताले टूटेंगे, केजरीवाल छूटेंगे, तरह तरह की चीजें, वो पूरा का पूरा कैंपेन कहां चला गया? वो कैंपेन चला गया डाउन द ड्रेन, वो खत्म हो गया, चौपट हो गया। अब कहीं आप देख रही है, आप भी कह रही है कि भाई बड़े एनर्जी के साथ वो कर रहा है, तो बीमार तो पहले था नहीं वो, लेकिन है क्या कि अब उसको डबल मेहनत करना पड़ेगा क्योंकि पूरी की पूरी स्ट्रेटजी जो है वो बदल गई है। क्या स्ट्रेटजी बदली है? पहले सिंपैथी वोट मांग रहा था, अब हिंदू बनकर के मांगेगा जय बजरंग बली और पता नहीं। तो बजरंग बली तो उसको आशीर्वाद कभी नहीं देते जो प्रभु श्री राम का अनादर करते हैं। तो ये पूरी कहानी है। बाहर आए हैं, अच्छी बात है, लेकिन इसका कोई ज्यादा फर्क दिल्ली में ना ही पंजाब में भारतीय जनता पार्टी पे तो कतई नहीं। जो कुछ भी फर्क पड़ेगा वो नुकसान के रूप में कांग्रेस पार्टी के लिए होगा।
बिल्कुल मनीष सर ने सही कहा कि पहले सिंपैथी वोट मांग रहे थे, अब तो मंदिर मंदिर घूमकर वोट मांगेंगे। आज हनुमान मंदिर भी गए और लगता है कि आने वाले दिनों में भी कई मंदिरों का दौरा करेंगे। लेकिन केजरीवाल के रिहा होने से किसे फायदा होगा और किसे नुकसान होगा?
देखिए, केजरीवाल के रिहा होने से नुकसान तो कांग्रेस को होगा, क्योंकि दिल्ली की राजनीति में कोई बदलाव होने वाला नहीं है।
जी।
दिल्ली में भारतीय जनता पार्टी सात की सात सीटें जीतेगी, वोट का परसेंटेज भी भाजपा का बढ़ने वाला है। ये कांग्रेस और Aam Aadmi Party के गठबंधन से दोनों के बीच सिर्फ एक ही कॉमन फैक्टर है, वो है मुस्लिम वोट। और इन दोनों ने मुस्लिम प्रतिनिधियों से बात नहीं की, किसी मोहल्ले के मौलानाओं से चर्चा नहीं की, आपस में गठबंधन कर लिया है क्योंकि इनको लगता है कि मुस्लिम वोट बिखर जाते हैं, जबकि हकीकत यही है कि पूरे हिंदुस्तान के अंदर अलग-अलग राज्यों के चुनाव में मुसलमान टैक्टिकल वोटिंग करते हैं। अगर दिल्ली में मुसलमानों ने कभी कांग्रेस को वोट दिया होता Aam Aadmi Party के आने के बाद थे, तो कांग्रेस को आठ परसेंट, चार परसेंट वोट नहीं मिले होते विधानसभा चुनाव में, और लोकसभा चुनाव में Aam Aadmi Party को वो वोट नहीं देता, तभी तो ये जो कांग्रेस को विधानसभा से ज्यादा लोकसभा चुनाव में वोट मिलता है, तीन चार सीटों पर कांग्रेस दूसरे जगह पर रहती है और एक दो सीटों पर ये Aam Aadmi Party दूसरे जगह पर रह पाती है। तो इसलिए वो एजेंडा तो फेल ही है। साथ ही और आगे क्या है कि अभी फायदा भारतीय जनता पार्टी को दिल्ली में हो ही रहा है। अब अगली जगह जो है वो पंजाब है, जहां अरविंद केजरीवाल अपने आप का इस्तेमाल करेगा, क्योंकि वहां पर तेरह सीटें हैं और फाइट कांग्रेस से ज्यादा है, तो इसलिए नुकसान कांग्रेस को करेगा। वहां सत्ताधारी पार्टी Aam Aadmi Party है, सत्ता से हटाया किसको? वो कांग्रेस पार्टी को हटाया। सबसे ज्यादा सांसद वहां पर कांग्रेस के थे, आठ आठ सांसद जीत के आए थे, तो उससे तो आंकड़ा कम ही होगा, क्योंकि उपचुनाव में भी जालंधर से कांग्रेस को ही हराया, आगे भी कांग्रेस को ही हराएगा। भारतीय जनता पार्टी हो या अकाली दल हो, इन पार्टियों के पास इतनी सीटें नहीं है, दो दो सीटें हैं, दो सीट से ज्यादा ही जीत पाएंगे, इसको नुकसान नहीं कर सकता है। इसलिए आगे जो होगा, जो रणनीति बनाएगा, वो कांग्रेस के लिए घातक होगी और उसका इशारा एक दिन में ही दिख गया, कांग्रेस का नाम नहीं लिया और कांग्रेस के नेताओं ने भी कभी अरविंद केजरीवाल के बाहर निकलने का जश्न नहीं मनाया। Twitter पर ही सही, सोशल मीडिया पर ही सही, कहीं भी ऐसा नहीं दिखा कि बड़े कांग्रेसी हैं जो पूरी तरह से स्वागत कर रहे हैं अरविंद केजरीवाल का। तो अब केजरीवाल बाहर आया है, इक्कीस दिनों तक चुनाव प्रचार करेगा और दो तीन दिन के अंदर ही कांग्रेस के साथ इसका जो गठबंधन है वो बिखरता हुआ दिखाई पड़ेगा, टूटता हुआ दिखाई पड़ेगा।
बिल्कुल सर, बहुत बहुत धन्यवाद समझाने के लिए।
धन्यवाद।
मनीष सर, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
तो अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर है, चुनाव प्रचार में जुट गए हैं। आज मंदिर मंदिर घूमने के बाद रोड शो भी किया। केजरीवाल कल सीएम आवास पर Aam Aadmi Party के दिल्ली विधायकों के साथ बैठक भी करेंगे। बताया जा रहा है कि इस बैठक में चुनाव प्रचार की रणनीति और अन्य मुद्दों पर चर्चा होगी। पर केजरीवाल और पूरी Aam Aadmi Party को यह भूलना नहीं चाहिए कि दो जून को उनको वापस आत्मसमर्पण करना पड़ेगा। ये अंतरिम जमानत सिर्फ चुनाव प्रचार के लिए मिली है। इस जमानत का ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि अरविंद केजरीवाल निर्दोष है। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।